हरे क्रिशना दोस्तों मैं दीप्ती आपका हाड़ दिख स्वागत करती हूँ हमारे यूटूब चैनल सपनों के रहसे फल में उमीद करती हूँ दोस्तों आप सब अच्छे होंगे स्वस्त होंगे आपके उपर भगवान की इक्रिपा सदेब बनी रहे आपका दिल मंगल में हो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि सपने में अगर आपको सफेद कमल दिखाई देता है तो इस सपने का क्या अर्थ होता है इस सपने से आपको क्या फल प्राप्त होता है आईए दोस्तों जानते हैं यह सपना आपके जीवन पर क्या प्रभाब डालता है सपने में सफेद कमल का फूल देखना बहुत ही अच्छा और सुह सपना माना चाता है यह सपना बताता है कि आने वाले समय में आपकी अध्यात्मिक उन्निती हो सकती है इसके अलावा दोस्तों यह सपना दशाता है कि निकट भविश्य में आपको मानसिक सांती भी प्राप्त होगी यदि आप किसी समस्या से लंबे समय से घिरे हुए हैं तो आपकी वह समस्या जल्द ही समाप्त हो जाएगी अगर आप सपने में स्वच्छ कमल के फूल को खिलता हुआ देखते हैं तो यह सपना इस और इशारा करता है कि मा सरस्वती की कृपा आपके उपर बनी हुई है इस सपने को अध्यात्मिक प्रेम धन ज्यान आदी का सूचक माना जाता है दोस्तों अगर सपने में आप सफिद कमल पर मा सरस्वती को बैटे हुए देखते हैं तो इस सपने का अर्थ होता है कि निकट वविश्य में आपके विचारों में सुद्धता का भाव उत्पन होगा इसके अलावा यह सपना इस और भी इशारा करता है कि अगर आपका विस्वास द्रण है तो आपको सफलता जरूर मिलेगी इसके अलावा दोस्तों अगर आप सपने में सफिद कमल की बहुत सारे फूल खिलते हुए देखते हैं तो यह सपना बताता है कि आपको अनेक छेत्रों में नए अफसर प्राप्त होंगे यह सपना भी बहुत ही सुब सपना माना जाता है दोस्तों अगर सपने में आपका सफेद कमल को आप तूटे हुए देखते हैं तो यह सपना अच्छा सपना नहीं माना जाता यह सपना इस ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपको कुछ परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है दोस्तों उमीद करती हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों आपसे छोटा सा निवेदन है अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगती है तो हमारी चैनल सपनों के रहसेफल को लाइक सबस्क्राइब और शेयर अवश्य करें